Hey guys, welcome back to nursing basic education. Guys आज का टॉपिक है डायरिया। यहाँ पे मैं सिर्फ थोड़ा सा डेफिनेशन, टाइप्स और कॉजेज ही सिर्फ बताने वाली हूँ ताकि आपको थोड़ा बहुत डेफिनेशन समझ में आ जाए, क्योंकि एमएसएन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डेफिनेशन। सो यहाँ पे डेफिनेशन देख लेते हैं कि evacuation of liquid और watery stool frequently is known as diarrhoea, यानी वाटरी स्टूल का या लिक्विड का फ्रीक्वेंटली ही इवैक्यूएट होना, इवैक्यूएट यानी उनका निकलना ही डायरिया कहलाता है। डायरिया दो टाइप्स के होते हैं, एक्यूट डायरिया और क्रॉनिक डायरिया। एक्यूट यानी शॉर्ट टर्म के लिए जो स्टूल है फ्रीक्वेंटली निकल रहा है, इवैक्यूएट हो रहा है, वो एक्यूट डायरिया होता है। और जो लॉन्ग टर्म के लिए होता है वो होता है क्रॉनिक डायरिया। कॉजेज़ की बात करें तो फर्स्ट है यहाँ पे डाइटरी रिलेटेड कॉजेज़, यानी खाने की वजह से क्या क्या होता है, ठीक। तो पहला है इनडाइजेशन। अगर हम कोई फूड इनटेक किए हैं वो डाइजेस्ट नहीं हुआ है तो इनडाइजेशन भी एक कारण है डायरिया का। दूसरा है फूड एलर्जी। किसी किसी पर्सन को किसी स्पेसिफिक टाइप के फूड से एलर्जी होता है तो वो उसकी वजह से भी हो सकता है डायरिया है। तीसरा स्टारवेशन। स्टारवेशन की कंडीशन होती है यानी इंसान जो है भूखा रहता है तो वो एक कारण हो सकता है डायरिया का। नेक्स्ट है केमिकल इरिटेंट, जैसे कि मरकरी को इंजेस्ट कर लेना जो हमारे स्टमक में जाकर इरिटेट करता है, जो गैस्ट्रिक म्यूकोसल लेयर होती है वहाँ पे, उसकी वजह से भी डायरिया होता है। नेक्स्ट है ओवर फीडिंग। कभी-कभी क्या होता है खाने का मन नहीं होता है या फिर पेट भरा होता है, लेकिन हमारे सामने कोई हमारी फेवरेट चीज़ें रख दे खाने वाली तो हम ओवर ईट कर जाते हैं, ठीक है, तो उसकी वजह से भी क्या होता है डायरिया होता है, ठीक। नेक्स्ट ओवर फीडिंग स्पेशली यहाँ पे दर्शाया गया है चाइल्ड को, जो न्यूबॉर्न बेबी होते हैं उनको ओवर फीडिंग कराने की वजह से भी क्या होता है डायरिया होता है, ठीक है। नेक्स्ट है फूड पॉइजनिंग। फूड पॉइजनिंग यानी जो भी कंटामिनेटेड फूड होता है उसको इंटेक करने की वजह से, जो कि वायरस या बैक्टीरिया की वजह से हुआ होता है, उसकी वजह से भी डायरिया होता है, ठीक है। नेक्स्ट है इन्फेक्टिव कॉजेज़ क्या क्या हो सकते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया हो सकता है, वायरस भी हो सकता है, फंगस भी हो सकते हैं और पैरासाइट्स भी हो सकते हैं। तो बैक्टीरिया में आपका एग्जाम्पल हो जाएगा एस्चेरिचिया कोलाई, वायरल आपकी हो जाएगी एंटेरोवायरस, मीजल वायरस, फंगल में आ जाएगा आपका कैंडिडा एल्बिकेंस, ठीक। और नेक्स्ट है थर्ड है पैरेंट्रल की वजह से भी होता है डायरिया। तो यहाँ पे है यूटीआई। यूटीआई यानी यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की वजह से होता है। Then RTI हो गया आपका। कुछ ड्रग्स होते हैं स्पेसिफिक ड्रग्स के लेने की वजह से, उस मेडिकेशन की वजह से भी डायरिया होता है, जैसे कि एम्पेंसिलिन या दूसरे भी जो एंटीबायोटिक होते हैं उनकी वजह से भी होता है। नॉन स्पेसिफिक फैक्टर भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं डायरिया के लिए, जैसे कि ज़्यादा अगर टेंशन में होता है पर्सन तो भी होता है डायरिया, या फिर किसी भी कारणवश स्ट्रेस में है तो एक्सेसिव स्ट्रेस की वजह से भी इंसान को डायरिया हो सकता है। सो गाइस आज के लिए इतना ही। ऐसे ही नर्सिंग से रिलेटेड वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।